अखिलेश सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद UP Police का असंवेदनशील और गैर जिम्मेदाराना रवैया थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताज़ा मामला मैनपुरी जिले का बताया जा रहा है कि फिरोजाबाद के थाने के सिरसागंज के रहने वाले दिलीप यादव और पंकज यादव ट्रैक्टर से ईंटें ले जा रहे थे, तभी रास्ते में पुलिसकर्मियों ने चेकिंग के नाम पर दोनों युवकों को रोका और उनकी पिटाई शुरू कर दी। इस दौरान पंकज और दिलीप पुलिसकर्मियों की चंगुल से छूटकर भागने लगे और पास ही में छोटे से तालाब में गिर गए और डूबने से उनकी मौत हो गई। मौत की खबर से नाराज स्थानीय लोगों ने Police पर पथराव कर दिया और उनकी पिटाई भी कर दी। इस मामले में तत्काल कार्रवाई करते हुए मैनपुरी के एसपी ने दारोगा समेत पाँच पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के अंदर जिस तरह से Police अपने काम को अंजाम दे रही है वो खासा चर्चा का विषय बना हुआ है। असंवेदनशील होने का आरोप लग रहा है Police के ऊपर, अपनी जिम्मेदारियों से भागने के आरोप लग रहे हैं और कहीं ना कहीं अपने पद, अपनी गरिमा का दुरुपयोग करने के भी आरोप लग रहे हैं उत्तर प्रदेश Police के ऊपर। Police की कार्रवाई से खासे नाराज ग्रामीणों ने विरोध प्रदर्शन किया और आरोपी दारोगा को पीटा भी है। यहाँ पर आपको बता दें, रिश्वत मांगी जा रही थी और रिश्वत ना देने की वजह से दो युवकों की जमकर पिटाई कर दी गई। जब जान बचाकर वो Police से भागे तो आगे तालाब में गिर गए और डूबने से दोनों युवकों की मौत हो गई। इससे गुस्साए परिजनों ने जमकर हंगामा किया, Police कर्मियों की और सब यहाँ पर जबरदस्त पिटाई भी कर दी। तस्वीरें आप देख सकते हैं, आक्रोश भी है, नाराजगी भी है और साथ ही साथ अब गम का माहौल भी है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं National voice पर। UP की Police आखिर कर क्या रही है, किस तरह से काम कर रही है, ये सवाल अब उठने लगे हैं उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर। एक तरफ जहाँ अधिकारी लगातार निर्देश दे रहे हैं, आदेश दे रहे हैं, अपनी ड्यूटी यहाँ पर कर्मचारियों को, Police वालों को निभाने की जिम्मेदारी से सलाह दे रहे हैं, लेकिन वही पुलिसकर्मी जो है वो अपनी जिम्मेदारी को कहीं ना कहीं सही तरीके से नहीं निभा रहे। कई जगह से इस तरह की खबरें आ रही हैं। पहले कानपुर में जिस तरह से युवक की क्राइम ब्रांच और एसटीएफ ने जमकर पिटाई की और उस पिटाई से युवक की मौत हो गई, संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हुई है और कानपुर के पंद्रह पुलिसकर्मियों को यहां पर सस्पेंड कर दिया गया। और उसके बाद अब मैनपुरी के अंदर जिस तरह से Police का बर्बर चेहरा यहां पर सामने आया है वो अपने आप में बड़ा सवाल है कि उत्तर प्रदेश की Police जनता की रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए या फिर उनको इस तरह से डराने, धमकाने और मौत के घाट उतारने के लिए। तो एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं मैनपुरी की। युवक की मौत के बाद स्थानीय लोगों का हंगामा आप देख सकते हैं। आरोपी Police वालों की यहां पर जबरदस्त पिटाई भी की गई है। भारी Police फोर्स यहां पर तैनात कर दिया गया है। दो युवकों की मौत हो गई है। Police की पिटाई से घबराकर जब वो भागे तो तालाब में गिर गए और तालाब में गिरने से उनकी मौत हो गई। Police पर आरोप लगे हैं कि Police ने यहां पर दोनों युवकों की जमकर पिटाई की थी और जैसे ही युवकों को अपनी जान का खतरा हुआ वो वहां से भागे। संजय हमारे संवाददाता फोन लाइन पर मौजूद है, अपडेट के लिए उनका रुख करते हैं। संजय, अभी किस तरह का माहौल है, क्या ग्रामीणों को शांत करा दिया गया है और किस तरह का वहां पे जो स्थिति है वो बनी हुई है अभी?
देखिए शबनम, मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जनपद Mainpuri के घिरोर थाना क्षेत्र के कोसमा चौराहे की घटना है। घटना के बाद से ही जो दोनों मृतक युवक हैं उनके परिजन घटनास्थल पर मौजूद हो गए और उसके बाद उन्होंने वहां पे काफी हंगामा किया, जिसमें एक दरोगा की भी बुरी तरीके से पिटाई की गई। इस पूरे मामले में एसपी समेत भारी Police बल इस समय मौके पर मौजूद है और बहुत ही संवेदनशील स्थिति है। भारी संख्या में Police बल तैनात किया गया है। जी शबनम।
संजय, यहाँ पर अब सवाल उठ रहे हैं कि आखिर उत्तर प्रदेश के अंदर क्या हो रहा है, Police किस तरह से काम कर रही है, Police या कार्रवाई जो है वो लोगों को परेशान करने के लिए है या फिर लोगों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए। सवाल खड़े हो रहे हैं कानून व्यवस्था को लेकर। अधिकारी निर्देश देते हैं लेकिन जो Police वाले होते हैं दूसरे, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं उन निर्देशों को संजीदगी से नहीं लेते और इसका खामियाजा आम जनता को भुगतना पड़ता है, महकमे को भुगतना पड़ता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने के लिए।